नमस्कार, astro tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। अनंत चतुर्दशी के पावन मौके पर गणेश विसर्जन का शुभ मुहूर्त कितने बजे से रहेगा, कब आपको भगवान गणेश का विसर्जन करना चाहिए। देखिए, अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान गणेश का विसर्जन हम करते हैं। जो लोग पूरे दस दिनों तक गणेश उत्सव मनाते हैं, गणेश जी को अपने घर में पंडाल में स्थापित करते हैं। तो देखिए, अनंत चतुर्दशी की शुरुआत 16 सितंबर को हो जाएगी शाम को पाँच बजकर दस मिनट से, और 17 सितंबर को सुबह ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट में अनंत चतुर्दशी समाप्त होगी। तो भगवान गणेश के विसर्जन का समय जो लोग विसर्जन करना चाहते हैं उनके लिए शुभ समय होगा दोपहर को तीन बजकर बीस मिनट से शाम को चार बजकर पचास मिनट तक। ये बहुत ही शुभ मुहूर्त है, इस दौरान विसर्जन शुरू कर देना चाहिए। और जो पूजा है भगवान गणेश की, वो पूजा आपको कब करनी चाहिए उसका मुहूर्त भी नोट कर लीजिए। ये तो विसर्जन का समय हो गया, विसर्जन से पहले पूजा होती है, तो उस पूजा का जो शुभ समय होगा वो सुबह छः बजे से लेकर के सुबह ग्यारह बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान पूजा कर लें, आरती कर लें भगवान गणेश की। इसके बाद विसर्जन की तैयारी शुरू करें। और जो आप, आपको हमने बताया कि तीन बजकर बीस मिनट से विसर्जन की प्रक्रिया शुरू कर दें और कोशिश करें कि चार बजकर पचास मिनट तक विसर्जन आप जो है ज़रूर शुरू कर दें। उसमें मान लीजिए थोड़ा समय लगता है तो कोई बात नहीं, शुभ मुहूर्त में विसर्जन शुरू कर देना चाहिए। तो जहाँ जहाँ गणेश जी रखे गए हैं, मान लीजिए आपने अपने घर में रखा है या आपने अपने सोसाइटी में रखा है, अपने नगर में रखा है, अपने मोहल्ले में रखा है, पंडाल बना करके रखा है और आपको गणेश जी का विसर्जन करना है, तो इस शुभ मुहूर्त में अवश्य कर लीजिएगा। और गणेश जी का विसर्जन करते समय ध्यान रखें कि विसर्जन ऐसे स्थान पर करें जिससे प्रदूषण ना हो। इस बात का बहुत आपको ख्याल रखना चाहिए। इसीलिए अब सब लोग जो है मिट्टी के गणेश जी अपने घरों में स्थापित कर रहे हैं। ये एक बढ़िया चलन बन गया पूरे देश में। तो मिट्टी के गणेश जी का क्या होता है कि विसर्जन आसान होता है, मिट्टी जल्दी से जल में गल जाती है। तो जो लोग घरों में गणेश जी रख रहे हैं तो वो अपने घर में ही विसर्जन कर सकते हैं। आपको किसी नदी में, तालाब में जाने की आवश्यकता नहीं है। आप घर में कैसे विसर्जन करेंगे? जहां आपने गणेश जी की मूर्ति स्थापित किया है, विसर्जन के शुभ मुहूर्त पर वहां से मूर्ति उठाएं और अपने घर के बाहर जो है एक टब में शुद्ध जल भर लें। नया टब ले सकते हैं, नई बाल्टी ले सकते हैं, कोई भी ऐसा बड़ा बर्तन जिसमें इतना पानी भर लें जितने बड़े आपके गणेश जी हैं उससे ज़्यादा पानी भर लें और उसमें गणेश जी को विसर्जित कर दीजिए।
और फिर इसके बाद जब वो मिट्टी थोड़ा सा गलने लगे, एक दिन उसमें रखिए आप और फिर ले जा कर के किसी पार्क में पेड़ के नीचे, कोई अच्छे पेड़ के नीचे शुद्ध स्थान में वो जल सहित आप वो डाल दीजिए, तो मिट्टी मिट्टी में मिल जाएगी, पानी वहाँ पर जो है पेड़ के नीचे वो पानी पेड़ जो है उसे खींच लेगा। तो इस तरीके से आप अपने घर में विसर्जन कर सकते हैं, नदी तालाब को दूषित करने से बच सकते हैं। तो भगवान गणेश का विसर्जन हमें ऐसे करना है जिससे किसी को परेशानी ना हो, प्रदूषण ना बढ़े। इसके अलावा भूमि विसर्जन की भी जो है शास्त्रों में वर्णन मिलता है। उसमें क्या है कि भूमि में आप बड़ा सा गड्ढा बना लें, जैसे जो जिन लोगों ने पंडालों में गणेश जी रखे हैं, जिनके बड़े गणेश जी हैं, तो आप भूमि में बड़ा सा गड्ढा बना लें, उसमें जल भर दीजिए और जल भर करके वहाँ पे गणेश जी का विसर्जन कर सकते हैं और बाद में मिट्टी मिट्टी में मिल जाएगी और फिर आप उस गड्ढे को बाद में भर सकते हैं। तो इससे क्या है, प्रदूषण नहीं होगा। तो प्रदूषण, नदियों को प्रदूषित होने से बचाना हमारा सबका धर्म है। तो आप सबको अनंत चतुर्दशी के पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस दिन हम गणेश जी का विसर्जन करते हैं और भगवान गणेश से प्रार्थना करते हैं कि भगवान गणेश अगले वर्ष फिर जल्दी आएं, हम पर कृपा करें, हम सब के जीवन में जो परेशानियां हैं, कष्ट हैं, उनको दूर करें। तो भगवान गणेश को सब लोग प्रणाम करके उनका विसर्जन करेंगे। तो अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का, फिर मुलाकात होगी। देखते रहिए astro tak. बोलिए जय गणेश देवा।
astro tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।